प्लान कर रहे थे हम लोग उसी दुपहर जब मैं नंच की प्रिपरेशन कर रही थी तो मेरे फादर इनलोग को ऐसा फील हुआ कि जैसे घर में गैस की लीकेज हो रही है and he came to me and he said that Ashwa I feel that there is a smell of some kind of weird thing गैस है क्या है मुझे समझ नहीं आ रहा और वो अपने portion में गए और उन्होंने बिजाए गैस का wall बंद करने के गैस का wall पूरा खोल दिया और lighter जला दिया जैसे ही उन्होंने lighter जलाया तो बहुत gas का एक धमाका हुआ और आग पूरी उनको cross करके निकल गई मैं और बच्चे उस वक्ट घर पर थे मेरी दोनों बेटिया हम फॉरण भागे उनको देखा उनके कपड़े घर में नॉर्मली वो पहनते हैं शलवार कमीज पहनते हैं उस वक्त उन्होंने कमीज नहीं पहना वाता तो आग नीचे से उपर तक आई है उनके पाउं और उनकी जो पेट की सकिन है और हाथ और चेहरा वो काफी affected हुआ है लेकिन खुदावन का बड़ा शुकर है और खुदावन का मोजज़ा है कि उसने अपने बेटे को अपने बंदा को अपने खादिम को उन आग के शोलों में से भी बचा लिया और खुदावन का बड़ा फजल है कि वो इस वक्त बेहतर हैं ठीक हैं जाहर सी बात है आग थी तो थोड़े वून्द हैं जखम हैं जिनको हील होने में एज फैक्टर की वज़े से टाइम लगेगा लेकिन खुदावन ने अपने बंदा की जिन्दगी को महफूज रखा उनके बॉड़ी और्गन्स को महफूज रखा और मुकमल तोर पर उनको सहतियाब और तंदुरस रकाम खुदावन का शुकर करते हैं और मैं उनके बहाफ पर आप सबको तसली भी देना चाहूंगी आप उनको अपनी खास दुआउं में याद रखें ताके वो वापस आकर अपनी ये जगा को संभाल सकें थैंक्यू मेरी गवाई मेरी भेहन के बारे में जिसका नाम ट्रेसी है खुदावन ने बहुत बड़ा मौटसर किया हमारी सिंदेगी में हम जितना शुकर करें उतना कम है उसको एक प्रॉब्लम हुई थी जिसका नाम गर्ड कहते हैं एक acid reflux होता है स्टमक के अंदर जो एसोफेगस को टच करता है इस अ स्टेज ओफ प्री कैंसर अगर ये खराब हो जाए अगर ये इसकी केर ना की जाए मेरी भेहन की तीन एंडोस्कोपी हुई थी और इच ताइम शी वेंट इसकी बाइपसी हो नी सकी लेकिन एंडोस्कोपी की थर्ड ताइम रिपोर्ट बहुत कराब आई थी और इसमें बहुत जकम बढ़ा था साइंस ने बहुत तरक्की किये कलर स्कैन की वज़े से हमें पता चाला तो इसमें काफी खून था काफी जकम उसका बढ़ शुका था खुदावण ने फिर भी एक टेम्टेशन जैसे हमें अजमाने शायद हमारे इमान को मजबूती देने के लिए ये शायद एक हमें एक्सपीरियंस करने को मौका मिला और लास्ट ट्राइडे जब हम सब दुआ कर रहे थे बहुत सारे लोगों ने मिल की दुआ की मेरी भेहन के बारो में और बहुत सारे लोगों ने शायद मुक्तलिफ मुचे पता भी नहीं कहां किसने दुआ की उसके लिए वेनिस्डे को वो गई है अपने बाइपसी के लिए और इंडिस्कोपी के लिए खुदावन का बहुत बहुत शुकर है उसकी जितनी भी थीनो रिपोर्ट साय थी पहले की शी वोज हील्ड उसके गस्तुरी थी हमेशा मौईरे और इसके साथ कुछ न जा कुछ बढ़ावा था था इंडिस्कोपी में इस बार सिर्व माई गस्तुरी आए है प्रेस लाओ फॉर भॉर्व अल इस लाओ वोर्व और हॉर्द और है thank you lord thank you everyone for all the press all glory and thanks to our father thank you everyone good evening to all in Christ Jesus it's a beautiful testimony God bless you sister I'm going to try and speak in Urdu but if I'm not so good this is a miracle by the way and it was something that was impossible but it was possible with our God and this testimony is my daughter and my daughter she's working at Lyakat National she's just completed a BSN she's completed almost completed her internship as well house job and she applied in one of the best hospitals in Karachi it so happened that when she applied online she got a message that we will be shortlisted come for the interview for the test but she could not make it for the test she told them that this day I am heading a big ceremony which is a nurses international conference and I cannot do it because you've just given me one day I can't make that so she was very disturbed very absolutely disturbed she says this is once in a lifetime mom and you know and this is what has happened so I said you got to make a choice she says I can't make a choice because if I don't do this all my papers that they have to sign and they have to give me they will not give it to me my certificates they're going to make me dance for it well I said then you got to let go this you know the test you know the test anyway I kind of as soon as I called brother Javed right away I called brother Javed and the group and I said brother this is what it is and Natalia is very disturbed but I did give her a message I told her that in Proverbs 5 5 5 3 5 to 6 trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding in everything acknowledge him and he shall direct your path that strength me ne usko dia the verse that I gave her or pher I I let go I just kept it in prayer I was on my knees brother was on his knee sister Liani was on her knee and just in when they I all of after I finished praying I was just the Lord just directed me to somebody to call this person up this person can do something so I did I did call the person up and I said look sir this is what it is the case and she's missing out because of this this reason he said don't worry I will see what I can do but two days passed the test was done yesterday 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 the test was given and nothing was done then last night when he called me up he called me early morning yesterday and he said did anything happen and I said no not as yet so he said okay and he switched the phone off and in the evening my daughter got a call saying that to come for the test this morning so this morning by God's grace she went there this was impossible believe me because the HR will not allow you to give a separate test at all so all glory to God praise God hallelujah and she did get the test today she did pass the tests and now she's just waiting for the interview so all glory all honor praise adoration and worship to our living God hallelujah praise the lord everyone and uh khudawand me ap sabko salam um i thank the lord for uh the entire time this entire week that he's kept our family safe in different areas in in fact in every area even if it's sickness or uh mental health on the road everywhere he's always been there for us so i really want to thank god for this i wanted to give this testimony she's already added tracy is also my little sister so i thank the lord for her completely she's healed i really praise the lord for that and also my youngest son he had his uh test his admission in saint patrick's so i thank god from zero to hundred everything was taken care by god i didn't know how it happened i didn't know what happened everything was done everything was cleared and he'll be joining from august now praise the lord for for that also so amen all praise and glory to god thank you yes sir